आचार्य ने ये बताया था कि किस प्रकार से वो जो कन्या है, किस प्रकार से आश्रम के परिसर में आ गई। ठीक है? आगे का देखिए। कहते तदाकर्ण्य कोपज्वाला ज्वलित इव योगी। तदाकर्ण्य तद आकर्ण्य, अर्थात ऐसा सुनकर। उन्होंने जो बताया उनके बारे में सुनकर, तदाकर्ण्य कोपज्वाला ज्वलित इव योगी। कोप की ज्वाला में ज्वलित जला हुआ वह योगी। ऐसा लग रहा था कि जैसे वह योगी जो है, वो एकदम कोप की ज्वाला में, क्रोध की ज्वाला में जल गया हो ये बात सुनने के बाद। योगी प्रोवाच प्रकर्षेण उवाच बोला। क्या बोला? कहते विक्रम राज्य कथम ऐसा पातकमयो दुराचाराणाम उपद्रव। कहते विक्रम राज्य अपि उसने बड़े आश्चर्य से पूछा कि विक्रम राज्य अपि महाराज विक्रम के राज्य में भी कथम एषो, ये कैसा पातकमय पातकमय का अर्थ होता पापमय, ठीक है? पापमय उपद्रव, ये पातकमय अर्थात पापमय उपद्रव दुराचाराणाम, अर्थात दुष्ट व्यक्तियों का ये उपद्रव महाराज विक्रम के राज्य में कैसे हो रहा है? अब महाराज विक्रम का तो राज्य उसमें था नहीं, लेकिन योगी क्या कह रहा है कि महाराज विक्रम के राज्य में इस प्रकार से दुराचारियों का उपद्रव कैसे हो रहा है? आगे देखिए, बोले ततः स उवाच। अब जब आचार्य ने इस बात को सुना कि विक्रम के राज्य में ऐसा उपद्रव क्यों हो रहा है, तो आचार्य कहते हैं, महात्मन क्वाधुना विक्रम राज्यम। एक प्रश्नवाचक लगाया, बोले महाराज अब कहाँ विक्रम राज्य है? कौन से विक्रम राज्य की आप बात कर रहे हो? बोले वीर विक्रमस्य तु भारत भुवम विरह्य गतस्य वर्षाणाम सप्तदश शतकानि व्यतीतानि। बोले वीर विक्रमस्य तु भारत भुवम, कहते भारत भूमि को विरह्य छोड़कर, अर्थात वीर विक्रम जो हैं वो भारत भूमि को छोड़कर वर्षाणाम सप्तदश शतिकानि व्यतीतानि, सत्रह सौ वर्ष हो गए हैं। जो विक्रम आप जिनकी बात कर रहे हैं विक्रमादित्य की, उनको भारत भूमि छोड़े कितने वर्ष हो गए हैं? सत्रह सौ वर्ष। और आप अब पूछ रहे हो कि कहाँ विक्रम के राज्य में भी ऐसा ऐसा होता है। क्वाधुना मंदिरे मंदिरे जय जय ध्वनि। आचार्य कहते हैं कि क्वाधुना, क्वा मतलब कहाँ और अधुना अब।
कहाँ? समय
बोले अब कहाँ मंदिरे मंदिरे, अब मंदिर और मंदिर में जय जय ध्वनि कहाँ होती है?
अर्थात मंदिरों में जय जय ध्वनि नहीं होती है। ठीक है? क्वा संप्रति तीर्थे तीर्थे घंटा नादः। संप्रति मतलब अब।
अब अब
बोले अब कहा तीर्थे तीर्थे प्रत्येक तीर्थ में घंटा नादः घंटों का नाद कहाँ है अब? वो नाद भी समाप्त हो गया। कि क्वा अद्यापि मठे मठे वेद घोषः। क्वा मतलब कहा? अद्य अपि आज भी मठे मठे प्रत्येक मठ में वेद घोषा वेद का घोष है। अर्थात आजकल प्रत्येक मठ में वेद का घोष नहीं होता है। फिर कहते हैं अद्य ही वेदा विच्छिद्य वीथीषु विक्षिप्यन्ते। अद्य मतलब आज और ही मतलब निश्चय रूप से।
आज
आज तो निश्चय रूप से वेदा अर्थात जो वेद हैं विच्छिद्य फाड़ करके वीथीषु, वीथी का अर्थ क्या होता है? गलियाँ, ठीक है।
गलियों में
तो वीथीषु अर्थात गलियों में विक्षिप्यन्ते फेंके जाते हैं। आज आज तो वेद फाड़कर गलियों में फेंके जाते हैं।
फेंके जाते हैं।
फिर आगे कह रहे हैं धर्मशास्त्राणि उद्धूय धर्मध्वजेषु ध्मायन्ते। धर्मशास्त्राणि अर्थात जो धर्मशास्त्र हैं उनको उद्धूय, उद्धूय का अर्थ होता है इसे उड़ा करके, धर्मशास्त्र पकड़े और हवा में उड़ा दिए, ठीक है। उद्धूय उड़ा करके धर्मध्वजेषु ध्मायन्ते, सॉरी धूमध्वजेषु ध्मायन्ते। धूमध्वजा, धूमध्वज किसे कहते हैं? किसका नाम है धूमध्वज? धूम ही है ध्वजा जिसकी।
बे
धुआँ कहाँ दिखाई देता है? अग्नि में, अग्नि के साथ दिखाई देता है। तो जो जिसकी ध्वजा कैसी है? धूम की है। तो धूम ध्वजा मतलब अग्नि, ठीक है। अग्नि का नाम क्या है? धूमध्वज। धर्मशास्त्राणि उद्धूय धूमध्वजेषु धमायन्ते, अर्थात धर्मशास्त्रों को उड़ाकर अग्नियों में धमायन्ते झोंका जाता है, डाला जाता है। पुराणानि पुराणानि पिष्ट्वा पानीयेषु पात्यन्ते। पुराणानि अर्थात पुराणों को, पिष्ट्वा मतलब पीस करके, पानीयेषु, पानीयेषु मतलब पानी में, पात्यन्ते फेंकते हैं, ठीक है। भाष्याणि भ्रंशयित्वा भ्राष्ट्रेषु भर्ज्यन्ते, अर्थात जो भाष्य हैं उनको भ्रंशयित्वा टुकड़े टुकड़े करके भ्राष्टेषु, जो भ्राष्ट्र होता है जहाँ पर मतलब चीजें अनाज भूना जाता है, उन बड़ी बड़ी भाड़ों में क्या करते हैं, भर्ज्यन्ते अर्थात उनको डालते हैं, भूंज देते हैं।
फिर आगे कह रहे हैं, बोले, क्वचिन मंदराणी, मंदिराणी भिद्यन्ते, क्वचित अर्थात कहीं तो मंदिराणी, जो मंदिर हैं, वो भिद्यन्ते तोड़े जाते हैं। भारत की स्थिति का वर्णन कर रहे हैं कि आप जो ये कल्पना कर रहे हो ना कि अब विक्रम का राज्य और विक्रम के राज्य में दुराचारियों को उपद्रव कैसे हो सकता है? तो कहते विक्रम को तो गए, सत्रह सौ वर्ष हो गए। आ हाँ सत्रह सौ साल हो गए।
सत्रह सौ साल हो
अब कहाँ विक्रम का राज्य है? तो अब पूरी स्थिति बता रहे कि अब भारत में क्या होता है। तो कह रहे हैं, क्वचित मंदिराणी भिद्यन्ते, कहीं तो मंदिर तोड़े जाते हैं। क्वचित तुलसी बनानी छिद्यन्ते, कहीं पर तो तुलसी के जो वन है उनको क्या किया जाता है, काट दिया जाता है। क्वचित दारा अपह्रियन्ते, कहीं पर महिलाओं का अपहरण किया जाता है। क्वचित धनानि लुंठ्यन्ते, कहीं कहीं पर धनों को लूटा जाता है। कहते हैं क्वचित रुधिर धारा कहीं कहीं पर क्या है, रुधिर धार है। रुधिर का अर्थ होता है खून। कहीं पर तो खून की नदियाँ बहती हैं। क्वचित आर्तनादः, कहीं कहीं पर तो आर्तनाद है, भयानक नाद है, करुण नाद है, चीत्कार है, करुणापूर्वक चिल्लाने की आवाजें हैं। क्वचित अग्निदाह, और कहीं कहीं पर क्या है, अग्निदाह होता है, घरों में लूटने के बाद आग लगा देते हैं। क्वचित गृह निपाता, और कहीं कहीं पर क्या करते हैं, घरों को गिराते हैं। ठीक है, बोले इति एवं श्रूयते अवलोक्यते च परतः परितः। बोले इस प्रकार से एवं च श्रूयते, ऐसा सुनते सुनने में भी आता है और अवलोक्यते ऐसा देखा भी जाता है। परिता मतलब चारों ओर। आजकल चारों ओर पूरे भारत में केवल इतने ही काम हो रहे हैं जितना उसने बताया। ठीक है, और आगे देखिए। तो अब जब योगी जी ने ये बात सुनी कि आज तो भारत में इतने ऐसे ऐसे काम हो रहे हैं, तो देखिए बोले तदा कर्ण्य दुखितश्चकितश्च योगी राडुवाच। ततः एकदम बोले उसको सुनने के बाद चकित हो गया। बोले अच्छा अब ऐसा ऐसा होने लग गया, वेद फाड़े जा रहे हैं, धर्मशास्त्र उड़ाए जा रहे हैं, पुराण पानी में पीस दिए गए हैं, मंदिर गिरा दिए गए हैं, घर जला दिए गए हैं, महिलाओं का अपहरण हो गया है, तो इतने सारे काम हो रहे हैं। बोले चकिता, एकदम चकित हो गए। और चकित के साथ क्या हो गया, बोले दुखिता, दुखी भी हो गए। ठीक है, तो चकिता दुखिता अर्थात चकित और दुखित होके योगी राज उवाच, योगी राज ने कहा। अब योगी राज ने क्या कहा देखिए, बोले कथमेतत्, ये कैसे हो गया।
मतलब आपने जो इतना सारा वर्णन किया भारतवर्ष का, ये हो कैसे गया? बोले, ह्य एव पर्वतीयान छकान विनिर्जित्य महता जय घोषेण स्वराजधानीम आयातः श्रीमानादित्य पद लांछनो वीर विक्रमः। बोले वीर विक्रमः, बोले जो वीर विक्रम थे वह श्रीमान आदित्य पद लांछना, उनकी उपाधि क्या थी? आदित्य। ठीक है, उन्होंने क्या उपाधि धारण की थी? विक्रमादित्य। आदित्य थे ना। बोले आदित्य पद लांछना, आदित्य पद को शोभित करने वाले वो वीर विक्रमादित्य। ह्या एव, ह्या का अर्थ क्या होता है? बीता हुआ कल। बोले कल ही तो पर्वतान छकान विनिर्जित्य, अर्थात पर्वतीय शकों को, विक्रमादित्य ने शकों को हराया था ना, शकों को हराकर उन्होंने भारत से बाहर कर दिया था। शक और हूण आक्रांत आए थे भारत से, जैसे तो तुर्की आए थे, मुगल आए थे, ऐसे ही वो आए थे, भारत पर आक्रमण किए थे। तो पर्वतियान छकान अर्थात पर्वतियान शकान, जो पर्वतीय शक थे उनको विनिर्जित्य, उनको अच्छी प्रकार से जीत कर क्या किया? महता जय घोषेण, खूब जय जय ध्वनि के साथ जब उन्होंने उनको जीत लिया तो उनकी खूब जय जय ध्वनि हुई विक्रमादित्य की। स्वराजधानीम आयाता, अपनी राजधानी को आए थे। योगी जी कह रहे हैं कल की तो बात है, विक्रमादित्य शकों को मारकर राजधानी आए थे। उन्हें लग रहा कल की बात है। तो कहते हैं
तो फिर तो जी वे तो सत्रह सौ साल पहले
हाँ, उन्हें उन्हें थोड़ी पता सत्रह सौ साल पहले की बात है।
फिर तो जी पहले ही बहुत वो किया।
अभी बताएँगे क्या हुआ था, अभी बताएँगे, धैर्य रखो। कहते अद्यापि तद विजय पताका मम चक्षोरग्रता इव समुद्धूयन्ते। अद्यापि मतलब आज भी, तद विजय पताका, उनकी जो विजय पताका है जो उन्होंने शकों को पराजित करके फहराई, बोले मम चक्षो अग्रता इव, मैं जैसे मेरे आंखों के सामने ही समुद्धूयन्ते फहरा रही है। मुझे ऐसा लग रहा है कि जब ये बात तो कल की है, उनकी जो विजय पताका है वो आज भी मेरे आंखों के सामने ऐसा लग रहा है जैसे सामने फहरा रही हो। अधुना अपि तेषां पटः गोमुखादीनां निनादः कर्ण शष्कुलिं पूरयतीव। बोले अधुना अपि, अब भी, अभी भी, तेषाम उनका, पटः गोमुखादीनाम, उनकी खुशी में जो डीजे बजे, जो ढोल बजे, जो नगाड़े बजे, ठीक है, वो आज भी उस डीजे का, ढोल का, नगाड़ों की जो निनाद, जो आवाज है, वो मेरे कर्ण शष्कुलिम, मेरे कानों के छेदों को, जो आकाश है कानों में, उन आकाश को पूरयतीव, उसको ऐसा लग रहा है जैसे आज भी पूरित कर रही हो।
आज भी मुझे वो आवाज़ें सुनाई दे रही हैं उनके। हाँ आगे देखिए। बोले, तत् कथम अद्य वर्षाणाम सप्तदश शतिकानि व्यतीतानि थी फिर ये कैसे हो सकता है कि उनको गए सत्रह सौ वर्ष हो गए? आपने बोला ना, वीर विक्रमादित्य को गए हुए तो सत्रह सौ वर्ष हो गए हैं। तो कह रहे अभी तो मुझे ऐसा लग रहा है जैसे कल ही वो अपनी राजधानी लौटे हो, कल ही उनकी विजय पताका लहरा रही हो, कल ही सारे डीजे बीजे लगे हों और उनकी आवाज़ मुझे आज भी सुनाई दे रही है। तो आप ये कैसे कह सकते हैं कि उनको गए सत्रह सौ वर्ष हो गए? देखिए, अब आगे देखिए। बोले, ततः सर्वेषु स्तब्धेषु चकितेषु च ब्रह्मचारी गुरुणा प्रणम्य कथितम। अब जब सबने ये बात सुनी, अरे विक्रमादित्य के समय की ये तो है महात्मा, क्योंकि पीछे ये प्रकरण आया था ना कि कोई कहता था ये कपिल हैं, कोई कहता था लोमाश हैं, कोई कुछ कहता था, कोई कुछ कहता था। तो अब ये खुद कह रहे कि वीर विक्रमादित्य के समय का हूँ मैं, तो सब बड़े चकित हो गए। बोले ये तो वीर विक्रमादित्य के मतलब सत्रह सौ साल से अभी समाधि लगाए हुए हैं, ठीक है। बोले ततः सर्वेषु स्तब्धेषु चकितेषु, अर्थात सभी के स्तब्ध और चकित हो जाने पर ब्रह्मचारी गुरुना, ब्रह्मचारी गुरु अर्थात ब्रह्मचारियों के गुरु जो आचार्य, उनके द्वारा प्रणम्य प्रणाम करके कथितम बोला गया। अब आचार्य कहते हैं, बोले भगवन, कहते हे महाराज, बद्ध सिद्धासन ही, देखो बद्ध सिद्धासन ही ये सारे के सारे जो पद है ना, ज्ञायते काल वेगा। देखो इसी में एक दो तीन चार पांच, पांचवी पंक्ति में देखो बीच में भवादृशैर न ज्ञायते काल वेगा, दे रखा ना, मिला पांचवी पंक्ति में। तो भवादृशै ही, ये भवादृशै के सारे विशेषण हैं, ठीक है। भवादृशै मतलब आपके जैसे या आपके समान जो लोग हैं, ठीक है। तो ये सारे के सारे किसके विशेषण हैं? भवादृशै के। अब क्या क्या देखिए, कहते बद्ध सिद्धासन ही, बद्ध मतलब बाँध लिया है सिद्धासन जिसने उसके द्वारा, बहुव्रीहि समास हो गया। हाँ, बद्ध सिद्धासन ही निरुद्ध निश्वास ही, बहुव्रीहि समास है, निरोध कर ली है, रोक ली है साँसें जिसने, निरुद्ध निश्वास ही प्रबोधित कुंडलिनी, कुंडलिनिकैर अर्थात प्रबोधितः जागृतः कुंडलिनी, अर्थात जिसकी कुंडलिनी जो है वो क्या हो गई है, जागृत हो गई है उनके द्वारा। कहते हैं विजित दशेंद्रिय ही, अर्थात जिसने अपनी दसों इंद्रियाँ क्या कर ली हैं, जीत ली हैं। ये भी सारे बहुव्रीहि समास के हैं, ठीक है। <clears throat> अनाहत नाद तंतुम अवलंब्य, अर्थात अनाहत नाद तंतु का अवलंबन करके आज्ञा चक्रम संस्पृश्य और आज्ञा चक्र को छू करके चंद्रमंडलम भित्वा, चंद्रमंडल का छेदन करके। अब ये क्या कर रहे हैं? योग की प्रक्रियाएँ बता रहे हैं कि योग की प्रक्रियाओं में क्या क्या होता है, ठीक है? तो कह रहे हैं कि चंद्र मंडलम छित्वा अर्थात भित्वा चंद्रमंडल का भेदन करके तेजः पुंजम अभिगण्य, तेज पुंज जो तेज का पुंज है उसको अभिगण्य अर्थात उसका तिरस्कार करके सहस्त्र दल कमलस्य अंतः प्रविश्य, हजारों कमलों के अंदर प्रवेश करके, ठीक है, प्रविश्य परमात्मानं साक्षात कृत्य, जो परमात्मा है उनका साक्षात कृत्य, उनका साक्षात्कार करके, ठीक है, साक्षात्कृत्य तत्रैव रममाणैर, वहीं परमात्मा के आनंद में रमण करने वाले के द्वारा, मृत्युंजयी, मृत्यु को जीतने वाले के द्वारा, आनंद मात्र स्वरूप ही, अर्थात जिसका आनंद ही एक स्वरूप है, उनके द्वारा ध्यानावस्थित ही, जो ध्यान में ही अवस्थित रहने वाले हैं, कहते भवत भवादृश ही आपके द्वारा। आप ऐसे हैं, कैसे हैं? बोले आपने आसन लगा लिया है, कुंडली को जागरण कर लिया है, चंद्रमंडल को छेदन कर दिया है, हजारों पुष्पों के कमल को स्पर्श कर लिया है, परमात्मा का दर्शन कर लिया है और आनंद स्वरूप है। तो इस प्रकार का ये आपका स्वरूप है। आचार्य कह रहे हैं योगी जी को कि ये तुम्हारा ऐसा स्वरूप है। बोले ना ज्ञायते काल वेगा, तो तुम्हें ये पता नहीं लगा कि 1700 वर्ष कैसे हो गए, क्योंकि तुम हमेशा किसमें रहे, आप हमेशा किसमें रहे हो, केवल परमात्मा के आनंद में ही निमग्न थे। आगे देखिए, बोले तस्मिन समये भवता ये पुरुषा अवलोकिताः तेषां पंचाशत्तमोपि पुरुषो नावलोक्यते। तस्मिन समय, उस समय आपने ये पुरुषावलोकिताः, जो जो पुरुष देखे थे, तेषां पंचाशत्तमो, उनकी आज पचासवीं पीढ़ी भी नावलोकिता, आप नहीं देख पाओगे। 1700 साल तो बहुत होते हैं ना। बोले जो आपके समय पुरुष थे, आपके मित्र थे, आपके पड़ोसी थे, बोले आप उनकी आज सत्रहवीं पीढ़ी भी, पचासवीं पीढ़ी भी आप नहीं देख पाओगे, बहुत लंबा समय हो गया है, ठीक है। हाँ आगे देखिए, बोले अद्य ना तानी स्रोतांसी नदीनाम, आज नदियों के वो स्रोत नहीं रहे हैं, आज नदियां गंदी हो गई हैं, हो गई ना, गंगा में गंगा गंदी हो गई, यमुना गंदी हो गई, यमुना पता ही नहीं लगती है कि यमुना है या गंदा नाला है, ठीक है। तो कहते अद्य अद्य ना तानी स्रोतांसी नदी नाम आजकल नदियों के वो स्रोत नहीं रहे हैं, न च संस्था नगराणाम, और नगरों की वो संस्थाएँ भी नहीं रही हैं, नगरों की वो स्थितियाँ भी नहीं रही हैं। न सा आकृति गिरीणाम, पर्वतों की वो आकृति नहीं है जो आपके सामने सत्रह सौ साल पहले हुआ करती थी। न सा सांद्रता विपिना नाम अर्थात वनों की वो सांद्रता नहीं है जो आपके समय कभी हुआ करती थी। किम अधिकम कथयामो, और आपको अब क्या बताएँ ज़्यादा से ज़्यादा? बहुत कुछ तो बता दिया, बहुत कुछ आपने सुन लिया, अब आगे क्या बताएँ? बोले भारत वर्षम अधुना अन्यादृशम एव संपन्नम अस्ति। भारत वर्ष तो अब क्या हो गया है? अन्यदृशम, कुछ अलग प्रकार का ही हो गया है। और आगे क्या बताया जाए, अगर पूरा ही बताते रहेंगे तो पूरा शिवराज जैसे ही चला जाएगा, इसलिए आगे क्या बताएँ ज्यादा। अब भारत कैसा हो गया है, कुछ अलग प्रकार सा भारत हो गया है। जो आपके समय भारत था वो अब भारत नहीं रहा है।
नहीं।
तो कहते हैं अच्छा भारत अलग समय का हो गया है। अब देखिए, बोले इदम आकर्ण्य किंचित स्मित्वा एव परितो अवलोक्य च योगी जगाद। इदम आकर्ण्य, जब उसने ये सब बात सुन ली, जान ली कि क्या क्या भारत में हो रहा है, ठीक है, बोले स्मित्वा, थोड़ा सा मुस्कुरा के, उसने आचार्य को देखा, थोड़े से मुस्कुराए, जैसे तनिष भाई समझ देते हैं देख के, ठीक है, थोड़े से मुस्कुरा के परिता अवलोक्य, और मुस्कुराते हुए चारों ओर देखते हुए, चारों ओर देखा उन्होंने, और योगी जगाद, फिर योगी जी ने कहा, बोले सत्यम ना लक्षितो मया समय वेगा। बोले आप बिल्कुल सही बात कह रहे हैं, मेरे द्वारा समय का वेग वास्तव में पता नहीं लगा कि कितना समय मुझे हो गया। अब देखो योगी जी की कितनी लंबी आयु है। कहते युधिष्ठिरे समये कलित समाधिरहम वैक्रम समये उदस्थाम। युधिष्ठिर समय, युधिष्ठिर के समय में मैंने समाधि लगाई थी और विक्रम के समय में उठा था। ठीक है,
सत्रह सौ साल में।
गुरुजी हकीकत में रख हकीकत में।
अरे नहीं।
अब देखो ये तो यही कह रहे हैं,
लगता ना।
ये तो
युधिष्ठिर के समय में समाधि लगाई थी और उठे कब हैं? विक्रम के समय।
अब पता नहीं कब उठेगा।
अब फिर देखो, अभी आगे देख लो आगे, हाँ देख लेंगे, चलेंगे मिलने के लिए, चल देख लेंगे एक बार।
अब भी होगा फिर से।
बोले पुनश्च वैक्रम समये समाधिम आकल्य अस्मिन दुराचारमये समये अहम उत्थितो अस्मि। इसके बाद विक्रम के समय में समाधि लगाई और इस समय दुराचार वाले समय में दोबारा दोबारा उठ गया। जब आप बता रहे हो ना कि ऐसा ऐसा हो रहा है तो दुराचारियों का समय है। बोले मैं दोबारा उठ गया दुराचारियों के समय में। कहते हैं कि अहम पुनर्गत्वा समाधिम एव कलयिष्यामि। ये संसार अपने काम का तो है नहीं, ऐसा करते हैं यहाँ से चल के दोबारा समाधि लगाएँगे। ठीक है, कहते हैं कि अहम अर्थात मैं पुनः गत्वा फिर से जाकर समाधिम एव कलयिष्यामि, समाधि को ही अंगीकार करूँगा, स्वीकार करूँगा। किंतु तावत संक्षिप्य कथ्यताम का दशा भारतवर्षस्य। फिर भी मुझे थोड़ा अंदर जिज्ञासा है कि ये तो बता दो, संक्षेप से बता दो कि भारतवर्ष की दशा क्या है। इस समय भारतवर्ष में क्या क्या हो रहा है क्या क्या होना बाकी है, वो थोड़ी थोड़ी दशा मुझे बता दो क्या क्या दशा भारतवर्ष में चल रही है। ठीक है? तो योगी जी की इच्छा हो गई है जानने की कि भारत, भारतवर्ष में हो क्या रहा है, चल क्या रहा है। अब उनको आचार्य जी कल बताएँगे क्या हो रहा है, ठीक है? तो आगे का पाठ फिर कल करेंगे।